आईए दोस्तों आज ये पहला सावन सम्मार है आपको मैं लहरी बाबा के आसरम में गुमाने हेतु लेकर चल रहा हूँ यहाँ बहुत ही बड़ा सिवलिंग है और उससे भी बड़ा दस गुना बड़ा उसके उपर सिवलिंग है संत लहरी बाबा आसरम यह कामठा गाओं में है जो माहराश्ट में है मैं गोंदिया सिटी में रहता हूँ और यह आसरम यहाँ से बाला 12 किलो मिटर की दूरी पर इस्थित है आसरम बहुत ही खूपसूरत है और आसरम का भगिज्या तो सुन्दर्ता पे चाल चान लगा रहा ह है बाबा जी इसी आसरम मतलब इसी कामठा गाओं के मूल निवासी थे इनका नाम जैराम दास था इन्होंने समाज को धर्म भाईचारे यहां अध्यात्मी की सिक्षा दी बहुत ही माने हुए संत थे शिवरात्री एवं स्रावन मास तथा गुरू पुर्णिमा में यहां य यहां यहां विदेशों से भी लोग यहां आते हैं इस संत के आसरम के दर्शन करते हैं आसरम तो सभी के लिए खुला है देखे कितना सुन्दर है कितना खूबसूरत है कितना विसाल का है शिवलिंग बहार से भी दिखाई दे रहा है कुछ समय के पसचात मैं आपको अंदर भी ले चलूँगा देखे कैसे लोग अंदर जा रहे हैं क्या प्यारी प्यारी क्यारियां लगी हुए है और देखो यह पीले रंग का कर्थे कलर का नक्कासिदार मंदिर है मैं आपको इसके अंदर भी लेकर जाओंगा कितना विसाल का नारियल का पेड़ है और पेड़ में नारियल भी फले हुए है देखो नंदी महाराज एकदम पहुत सारे नारियल के विसाल व्रक्ष्च हैं यए कथ nossa रंगे नकासिदार मंदिर में ये देवी विराजमाने कितने सुन्दर मूरती है और किते भवय मूरती है मंदिर के स्प्रांगन में चारो तरफ फवारे लगे हैं रंग विरंग फवारे मंदिर के गुलाई पी लगे हुए हैं देखते ही बनती है रहुना मंदिर की देखिए वो गेट कितना सुन्दर वना हुआ है सीडियों पे कालिम बिछे हुए हैं ऐसा लगता है हमको चेत्र देख रहे हैं देखिए मैं अपको अंदर ले चला ये सीवलिंग देख लीजी बगवान सीवलिंग के दिर्सन कर लीजीए बगवान सीवलिंग को परनाम करिए सीवलिंग के उपर सीवलिंग है देखिए सुन्दर सुन्दर फूल फूलों के पेड़ क्यारियां गमले पुरे मंदिर परिसर को सजाया गया है यहां का मन मोहक दरस से आपके मन को मोहलेगा आसरम घोमते घोमते धकान होने पर बैठने के वेवस्था और मसीन का ठंडा पानी पीने के वेवस्था भी है मंदिर की सीडियों में देखिए वो देखो एक पिरामिट दिखाई दे रहा है यहीं बैठकर बाबाजी ध्यान लगाया करते थे इसे ध्यान कुटीर कहते हैं आसरम आने से पहले गाउं के दर्सन भी कर लेना गाउं के बड़ा खूपसूरत है गाउं के दोनों गाउं के रोट के दोनों और गने गने पेड है बिरसी के भावाई अड़ा भी है उदर और बिरसी के वाली काली माता के दर्सन भी कर लेना गाउं की प्यारे सी जिंद्गी की दरसन भी कर लेना अब आपको बाबा जी जहाँ बाबा जी का जहाँ साधने स्थल है वहाँ भी लेकर जाऊँगा और पिर समाधी स्थल की तरफ भी लेकर जाऊँगा एक दम भी खुब सूर्ती से सजाया गया आसरम को एक दम देखते ही रोनक बनती आप से देख सकते हैं देखे ये बाबा जी का समाधिस्तल है बाबा जी की समाधिस्तल को परनाम कर लीजिए आपको मेरी मेहनत पसंद आई हो तो सब्सक्राइब जरूर करना इससे काम करने का इंक्टेस्ट बना रहता है आगे भी अच्छी अच्छी यात्रों की वीडियो बनाऊंगा थेंक्यू वीरी मच पर वाचिंग इस वीडियो गुड डे टू अल